Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. तो आज का टॉपिक हमारा रहेगा Intensive Subsistence Agriculture. ठीक है, Intensive Subsistence Agriculture, इसके बारे में हम देखेंगे। इसके दो टाइप हैं, दोनों टाइप को हम यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं और क्या-क्या चीज़ इसमें आती है सारी चीज़ हम कवर करेंगे। इससे पहले हमने आपको बताया था शिफ्टिंग agriculture के बारे में डिस्कस किया था, जिसको हम स्लैश एंड बर्न agriculture के नाम से भी जानते हैं, झूम के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ओके, Intensive Subsistence Agriculture जो है, पहली बात तो इसको कहाँ पर प्रैक्टिस किया जाता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा पाई जाती है, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा पाई जाती है डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स में। हम क्या कह सकते हैं इसको, डेंसली पॉपुलेटेड जो रीजन्स हैं वहाँ पर इस खेती को प्रैक्टिस किया जाता है। कौन सी खेती को प्रैक्टिस किया जाता है? Intensive subsistence agriculture of monsoon Asia. कौन सी जगह के? मानसून एशिया के। तो एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Intensive Subsistence Agriculture को सबसे ज़्यादा कहाँ पर प्रैक्टिस किया जाता है या कहाँ पर सबसे ज़्यादा पाई जाती है। Then you have to tell, tell densely populated regions हैं जो मानसून एशिया के, वहाँ पर इसको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस किया जाता है। इसके दो टाइप्स हैं। पहला है intensive subsistence agriculture dominated by wet paddy cultivation. Wet paddy cultivation का मतलब है ऐसी Intensive Subsistence Agriculture जहाँ पर पैडी की क्रॉप ज़्यादा होती है। किसकी ज़्यादा क्रॉप होती है? पैडी। पैडी मतलब जो धान की खेती होती है, इसको हिंदी में बोलते हैं धान, या अगर सिंपली मैं बोलूँ जो राइस की जो खेती की जाती है जहाँ पर, उसको हम बोलते हैं पैडी कल्टीवेशन। तो एक तो ऐसी Intensive Subsistence Agriculture है जहाँ पर सबसे ज़्यादा किस फसल पर फोकस किया जाता है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है राइस की कल्टीवेशन पर फोकस किया जाता है। दूसरा इसका तरीका है, दूसरे कौन सा टाइप है, intensive subsistence agriculture dominated by crops other than paddy. मतलब पैडी के अलावा जो बाकी क्रॉप्स हैं वो वाली Intensive Subsistence Agriculture. और ध्यान रखना, Intensive Subsistence Agriculture एक तो dominated by paddy, wet paddy cultivation और दूसरा dominated by other crops. Other crops में जैसे वीट, बार्ले, है ना, ये सारी चीज़ें। ओके, तो सबसे पहले हम देखेंगे intensive subsistence agriculture dominated by dominated by wet paddy cultivation. Dominated मतलब किसी एक क्रॉप का दबदबा होना। तो यहाँ पर किसका दबदबा होगा? डेफिनेटली राइस का दबदबा होगा। ओके, तो this type of agriculture is characterised by dominance of rice crop. तो बेटा इस प्रकार की जो खेती होती है intensive subsistence agriculture dominated by wet paddy cultivation, इसमें एक ही प्रकार की क्रॉप पर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है, that is rice. इसको हम बोलते हैं पैडी, पैडी धान। देखो जब राइस निकलता है ना ऐसा होता है कुछ, फिर इसके बाद ये ऐसा होता है। आपको पता होना चाहिए कि राइस कैसा होता है। जब राइस की धान का जो पेड़ होता है वो यहाँ पे धान लगाते हैं तो ये ऐसा होता है। हिंदी में इसको धान बोलते हैं बेटा, हिंदी में क्या बोलते हैं, धान बोलते हैं। फिर इसमें से ये निकल गया इसका जो बीज है। फिर इसके बाद ये जब मतलब अच्छी तरह से इसका खोखला से जब हटा दिया जाता है तो ये बन जाता है ये वाला जो एक्चुअली आप यूज करते हो जिसको। तो ध्यान रखना इसमें सबसे ज़्यादा दबदबा किसका रहता है, राइस क्रॉप का रहता है। अच्छा, इसको देखने को मिलेगा ये कहाँ पर प्रैक्टिस की जाती है, हाई डेंसिटी पॉपुलेशन वाले रीजन में। अब सपोज ये हाई डेंसिटी पॉपुलेटेड रीजन है तो यहाँ पर नेचुरली आपको क्या देखने को मिलेगा, लैंड होल्डिंग जो होगी वो बहुत कम होगी। जैसे मान लो किसी के पास इतनी ज़मीन है, ये दूसरे व्यक्ति के पास है, तीसरे व्यक्ति के पास है, चौथे व्यक्ति के पास पाँच, ऐसी लैंड होल्डिंग क्या है इसमें ज़्यादा होती है। और फिर ऊपर से जब पॉपुलेशन बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है तो ये भी फर्दर क्या होने लगती है, लैंड होल्डिंग डिवाइड होने लगती है। तो कम ज़मीन पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने की कोशिश की जाती है Intensive Subsistence Agriculture में। तो बहुत ध्यान रखना, लैंड होल्डिंग मतलब ज़मीन जो होती है वो बहुत कम होती है। क्यों ज़मीन कम हो जाती है लोगों के पास? हाई पॉपुलेशन की वजह से। सपोज ये किसी के पास मान लो सौ बीघे ज़मीन है, सौ बीघा ज़मीन है, सौ बीघा ज़मीन, तो उस व्यक्ति के मान लो पाँच बच्चे हो गए, तो कितने भागों में डिवाइड हो जाएगी ये? पाँच भागों में डिवाइड हो जाएगी, बीस बीस बीघे में डिवाइड हो जाएगी। फिर मान लो उनके दो दो तीन तीन या चार चार बच्चे हो गए तो फिर ज़मीन डिवाइड हो जाएगी, और ऐसे करके ज़मीन डिवाइड होती हुई चली जाती है। आप सब लोगों को पता है हमारे यहाँ पे जो प्रॉपर्टी है फादर से किस में डिवाइड हो जाती है, सन्स में डिवाइड हो जाती है। तो ऐसे करके लैंड होल्डिंग क्या होती है, कम, कहाँ पर ज़्यादा डेंसिटी वाले रीजन्स में। अच्छा, farmers work with the help of family labour labour leading to intensive use of land. किसान जो होता है यहाँ पर अपने फैमिली मेम्बर्स की सहायता से यहाँ पर क्या करता है, खेती करता है, और जिसकी वजह से क्या होता है, लैंड का बहुत बड़े लेवल पर क्या होता है, यूज होता है। यूज ऑफ मशीनरी लिमिटेड, ये इसकी बेटा फीचर्स हैं। अगर कोई पूछे कि what are the features of intensive subsistence agriculture dominated by wet paddy cultivation, तो आप बताना यहाँ पर लैंड होल्डिंग जो होती है वेरी स्मॉल होती है। कहाँ पर प्रैक्टिस किया जाता है, हाई डेंसिटी वाले रीजन में प्रैक्टिस किया जाता है। एक ही प्रकार की क्रॉप का डोमिनेंस देखने को मिलता है, that is rice crop. Family members की सहायता से यहाँ पर काम किया जाता है। मशीनरी का जो यूज होता है बहुत लिमिटेड होता है। ज़्यादातर जो काम होता है खेती के वो सब किससे किए जाते हैं, मैनुअल लेबर। मैनुअल लेबर मतलब आदमी खुद काम करते हैं, आदमी लगा के काम करवाया जाता है, उसको हम बोलते हैं मैनुअल लेबर। एक होती है मशीन से काम करवाना और एक होता है आदमी से काम कराना इंसानों से, तो इंसानों से काम करवाएं तो उसको मैनुअल लेबर बोलते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर जितने भी agriculture ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है, चाहे सोइंग हो या फिर आपका हार्वेस्टिंग हो, कुछ भी करवाना है, that is to be done with the help of manual labour. Farm yard manure is use to maintain the fertility of soil. यहाँ पर जो मैन्योर इस्तेमाल किया जाता है जनरली वो कौन सा होता है, घर में तैयार किया गया, मतलब खेतों में जो तैयार किया गया मैन्योर होता है, देसी जो खाद होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है। And in this type of agriculture the yield per area is high but per labour productivity is low. Yield per area, मान लो जैसे मान लो यहाँ पर खेती कर रहे हैं, ऐसे पाँच खेत हैं, तो पाँच खेतों में तो खेतों में तो मतलब क्या होगा, यील्ड ज़्यादा होगी, इस खेत की भी यील्ड अच्छी होगी। यील्ड का मतलब है उत्पादन, यील्ड का मतलब क्या होता है, उत्पादन। तो पर एरिया के हिसाब से उत्पादन कम होता है, पर आप देखो तो ये इतनी ज़मीन अगर किसी एक के हाथ में होती तो ज़्यादा ज़्यादा उत्पादन होता। अब ये ज़मीन क्या है, पाँच लोगों के हाथ में, तो उत्पादन क्या होगा, कम होगा। तो पर लेबर प्रोडक्टिविटी तो लो है, मगर पर यूनिट एरिया प्रोडक्टिविटी क्या है, ज़्यादा है। समझ में आई बात? इसको मैं एक बार और ऐसे समझा देता हूँ। ऐसे समझ लो किसी व्यक्ति के पास ये पूरा एक खेत है, इसमें मान लो निकले सौ बोरी, कितना, सौ बोरी राइस निकल गया। अब मान लो यही खेत पाँच लोगों में डिवाइड कर दो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच पाँच में डिवाइड कर दो, ठीक है। पाँच में जब इसको डिवाइड करोगे तो मान लो यहाँ पर निकला दस बोरी, यहाँ पर निकला पाँच बोरी, यहाँ पर निकला छः बोरी, आठ बोरी, पंद्रह बोरी। तो आप देखो पर एरिया के हिसाब से तो ठीक है यूनिट, पर एरिया के हिसाब से यील्ड अच्छी है, बट बट पर व्यक्ति के हिसाब से देखो किसी को पाँच, किसी को छः, किसी को सात बोरी, आठ बोरी ऐसे मिल रहा है। तो पर लेबर प्रोडक्टिविटी तो लो होती है, मगर यूनिट के हिसाब से, एरिया के हिसाब से प्रोडक्टिविटी इसमें बहुत अच्छी होती है। तो दूसरी क्रॉप है intensive subsistence agriculture dominated by crops other than paddy. तो पैडी तो हमने देख ली, पैडी के अलावा और कौन कौन सी क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। पैडी के अलावा वीट, सोयाबीन, बार्ले, सोरगुम, सोरगुम मतलब ये ज्वार जो होती है इसको हम क्या बोलते हैं, सोरगुम बोलते हैं, ठीक है। तो ये फसलें उगाई जाती हैं, मतलब राइस के अलावा बाकी फसलें यहाँ पे उगाई जाती हैं। तो due to difference in relief, climate, soil and some other geographical factors it is not practical to grow paddy in many parts of the monsoon Asia. अब देखो, अब ऐसा नहीं है कि हर जगह पर आप राइस उगा लो। अब राइस के लिए आपको पता है रेन, हाई रेनफॉल वाले एरिया में उगाते हैं, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है, प्लस क्लाइमेट भी कैसा होना चाहिए, थोड़ा वेट क्लाइमेट होना चाहिए, वहाँ पर हम राइस को ग्रो कर सकते हैं। तो हर जगह पर राइस ग्रो करना आसान नहीं है, ठीक है। अब डिपेंड करता है, कहीं कहीं का फिजिकल फीचर्स ही अलग होते हैं, माउंटेन एरिया होता है, कहीं पे कहीं पे आपके प्लेन्स होते हैं, कहीं पर डेजर्ट होता है, तो ये रिलीफ फीचर्स हो गए। तो पैडी ग्रो करने के लिए बहुत सारी कंडीशंस होनी चाहिए, तो हर जगह पैडी ग्रो करना इट्स नॉट क्वाइट पॉसिबल. तो इसके लिए बाकी जगहों पर जगह के हिसाब से, क्लाइमेट के हिसाब से, सॉइल के हिसाब से, वाटर अवेलेबिलिटी के हिसाब से अलग अलग टाइप की क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं। तो बेटा ध्यान रखना है यहाँ पे कौन कौन सी क्रॉप्स ग्रो की जा रही हैं, वीट, सोयाबीन, बार्ले, सोरगुम, इन फसल्स को ग्रो किया जाता है। कहाँ कहाँ पर ग्रो किया जाता है, ये ग्रोन है, are grown in northern China. कहाँ पर ग्रो करते हैं, नॉर्दर्न चाइना, मंचूरिया, ध्यान रखना चाइना का ही पार्ट है ये Manchuria, North Korea, North Japan, इन जगहों पर इन फसलों को ग्रो किया जाता है, ठीक है। तो ये देखो ये है चाइना, और चाइना में इधर साइड में जाओगे तो ये हो गया चाइना का मंचूरिया रीजन, उसके ऊपर मंगोलिया, ये रहा मंगोलिया, और चाइना के बगल में यहाँ पे जापान, तो ऊपर वाला भाग नॉर्थ जापान, ये जापान हो गया, ठीक है। और <clears throat> ये कोरिया है, कोरिया का ऊपर वाला भाग नॉर्थ कोरिया, ठीक है। तो इसको यहाँ यहाँ पर ग्रो किया जाता है। तो सारे देश आपने देख लिए।
As well as India की अगर हम बात करें तो बेटा इंडिया में इसको कहाँ पर ग्रो किया जाता है, तो इंडिया में आपको पता है हम एक तो जो प्लेन्स ऑफ गंगा है, प्लेन्स ऑफ गंगा वहाँ पर इसको ग्रो करते हैं। वेस्टर्न राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा, जो पश्चिमी राजस्थान है वहाँ पर मिलेट ग्रो किया जाता है, ठीक है। मिलेट मतलब बाजरा, मिलेट मतलब क्या होता है, बाजरा बहुत ज़्यादा ग्रो किया जाता है। और राजस्थान तो नंबर वन है किसमें, बाजरा ग्रो करने के मामले में, है ना। तो in India wheat is grown in western part of the Indo Gangetic plains. अब मान लो जैसे ये हिमालय है और ये प्लेन्स हैं, तो प्लेन्स के कौन से वाले पार्ट में, वेस्ट वाले भाग में ग्रो किया जाता है किसको, वीट को ग्रो किया जाता है वेस्ट में, जैसे उत्तर प्रदेश और आपका पंजाब, हरियाणा, कुछ राजस्थान का भाग, यहाँ पर वीट ग्रो किया जाता है। And millet are grown in dry parts of western and southern India. और मिलेट मतलब यही बाजरा कहाँ पर ग्रो किया जाता है, बाजरा ग्रो किया जाता है आपका वेस्टर्न राजस्थान में या वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में, और सदर्न पार्ट में भी बाजरा को कहीं कहीं पर ग्रो किया जाता है। तो ये रही वीट की क्रॉप, वीट है ऐसा दिखता है, और ये रही मिलेट की क्रॉप। तो आपको फोटो भी देखना चाहिए, है ना। Most of the characteristics of this type of agriculture are similar to those dominated by wet paddy except the irrigation is often used. तो देखो इस वाली agriculture के ज़्यादातर फीचर्स वही हैं जो पैडी कल्टीवेशन में हमने देखे थे, मगर इसमें इरिगेशन कभी-कभी यूज किया जाता है। इरिगेशन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, जितनी ज़्यादा इरिगेशन की ज़रूरत पैडी की क्रॉप में पड़ती है उतनी ज़्यादा इरिगेशन की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती। मिलेट में तो आपको देखने को मिलेगा, राजस्थान में तो पानी की बहुत कमी, अब वेस्टर्न राजस्थान जो है वहाँ तो पानी की बहुत ही ज़्यादा कमी है। तो ये जनरली रेनफॉल पर डिपेंडेंट वाली, रेनफॉल पर डिपेंड होने वाली क्रॉप है। रेनफॉल होगी तो फसल अच्छी हो जाएगी, नहीं होगी तो फसल नहीं होगी, ठीक है। तो बस आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you, thank you so much. Keep learning, keep enjoying and God bless you all.